नकली पुलिस बन कर कागजात चेकिंग करने के बहाने, किसानों से देड़ लाख की लूट करने वाले आरोपी विनोध पोपटानी को पुलिस ने गिरफतार कर लिया है। वारदात को अंजाम देने के बाद आरोपी नागपूर भाग गया था। भिलाई तीन पुलिस ने मोबाईल लोकेशन ट्रेस कर आरोपी का पता लगाया, आरोपी के कबज से लूट की रकम एक लाख चोवालिस हजार रुपे, दो मोबाईल और घटना में प्रयुक्त बाइक भी जब्स किया गया है। राइपूर के केलकर पारा निवासी विनोध पोप्तानी ने 31 अगस्त को खेरागड के दो किसानों से भिलाई तीन ठाना शेत्र में लूट की थी। मामले की जानकारी दुर्गो पुलिस अधिक्षक दॉक्टर अभिशेक पल्लव ने दी। एक घटना विलाई टीन में डेर लाग रुपे की लूट की बात दस दिन पहले सामने आई थी। पुलिस बनकर पैसा लिया गया था। उसको लगातार हमने उसको फॉलो किया। टेक्निकल ग्राउंड पर मुंबई टीम भेज के फोटल से उसको रिकावर किया गया। एक लाग चवाली साजा रुपे रिकावर किया गया है। और यह पुलिस की बरी कामिया था। वह पुलिस ड्रेस में था, सिविल ड्रेस में था। और वह लाइसेंस मांगने के लिए डर गया। दूसरा आदमी जो है लाइसेंस भूड़ने लगा। और यह पैसा लेके गयाब हो गया।